26 दिसंबर को उधम सिंह की जयंती यानी कि इनका जन्मदिन मनाया जाता है और उधम सिंह का नाम शेर सिंह भी था और इन्हें आप लोग अपनी स्क्रीन पर देख भी रहे होंगे। आज का जो आप लोग आज़ाद भारत देखते हैं ना, इसके लिए आप देखिए कि बहुत सारों सारे लोगों को अपनी जान देनी पड़ी, तरह तरह की यातनाएं झेलनी पड़ी, बहुत सारे लोगों को आप देखिए फांसी पर लटका दिया गया। उन्हीं महानायकों में से एक थे हमारे उधम सिंह। तो आज हम लोग इनके बारे में एक सामान्य चर्चा कर लेते हैं उधम सिंह के बारे में। अगर देखिए हम लोग इनके जन्म की बात करें तो उधम सिंह का जन्म 26 दिसंबर 1899 में पंजाब के संगरूर जिले के सुनाम में पैदा होते हैं और उन्हें शहीद ए आजम सरदार उधम सिंह भी कहा जाता है और जिसका मतलब होता है कि महान शहीद। अगर एक बार आप लोग पंजाब को देखना चाहें ना तो ये पंजाब है और इसकी राजधानी आप देखेंगे चंडीगढ़ है और इसकी अंतर्राष्ट्रीय सीमा पाकिस्तान से लगती है। पाकिस्तान आप लोगों को मालूम होगा कि उन्नीस सौ सैंतालीस तक हमारा हिस्सा था। उन्नीस सौ सैंतालीस में भारत से अलग होकर पाकिस्तान बना था। पंजाब की सीमा राज्यों से राजस्थान, हरियाणा, हिमाचल प्रदेश और जम्मू कश्मीर से लगती है। यहाँ वर्तमान में विधानसभा में आपकी 117 सीटें हैं, लोकसभा में 13 सीटें हैं, राज्यसभा में 7 सीटें आप लोगों को देखने को मिलेगा। पंजाब अभी पचास हजार तीन सौ बासठ वर्ग किलोमीटर में फैला हुआ है और इन्हें भारतीय स्वतंत्रता संग्राम के अग्रणी क्रांतिकारियों में से एक माना जाता है उधम सिंह को। और 13 अप्रैल 1919 को जलियांवाला बाग हत्याकांड के बाद वे क्रांतिकारी गतिविधियों और राजनीति में सक्रिय हो गए और वे भगत सिंह से बहुत प्रभावित थे। भगत सिंह भी आप देखते हैं कि एक महान क्रांतिकारी थे हमारे। और आपको मालूम होना चाहिए कि जलियांवाला बाग हत्याकांड में निर्दोष लोगों पर गोलियां चलाई गई, गोलियों से लोगों को भूंजा गया और कई लोगों मारे गए। इसमें बहुत ही दर्दनाक घटना थी। और वे 1924 में औपनिवेशिक शासन को उखाड़ फेंकने के लिए के उद्देश्य से प्रवासी भारतीयों को संगठित करने के लिए गदर पार्टी में शामिल हो जाते हैं। प्रवासी भारतीय कहने का मतलब है कि दूसरे देशों में जो भारतीय रहते हैं। 1927 में वे क्रांतिकारी गतिविधियों को अंजाम देने के लिए सहयोगियों और हथियारों के साथ भारत लौटते समय उन्हें अवैध रूप से अग्निशस्त्र रखने के आरोप में गिरफ्तार कर लिया जाता और उन्हें 5 साल की जेल की सजा सुनाई जाती है। 13 मार्च 1940 को उधम सिंह ने ईस्ट इंडिया एसोसिएशन और रॉयल सेंट्रल एशियन सोसाइटी की कैक्सटन हिल में एक बैठक में जनरल डायर के स्थान पर माइकल ओ डायर को गोली मार दी। जनरल डायर ने रॉलेट एक्ट का विरोध कर रहे लोगों पर फायरिंग का आदेश दिया था और उधम सिंह की मौत की सजा सुनाई गई और 31 जुलाई 1940 को लंदन के पेंटनविले जेल में उन्हें फांसी दे दी गई। जो आप देखिए कि दोषी था ना जलियांवाला बाग हत्याकांड का डायर, उसको मारने के लिए इन्होंने प्रयास किए और उसे उस पर गोली चलाई, इसीलिए आप देखिएगा, ठीक है। और गदर पार्टी की अगर हम लोग बात करें, जिस गदर पार्टी की बात हो रही है, तो आप देखेंगे कि गदर पार्टी भी एक क्रांतिकारी संगठन था भारतीय, और जिसका उद्देश्य भारत को ब्रिटिश शासन से मुक्त कराना यानी कि आज़ाद कराना था। एक बात आप लोग हमेशा याद रखिएगा, चाहे वो आप देखिए कि हमारे महात्मा गांधी हों या आप देखिए कि आपके नेहरू साहब हों, इनका देखिए सबका, चाहे भगत सिंह, सुखदेव राजगुरु हों, ऊधम सिंह हों, सरदार वल्लभ भाई पटेल साहब हों, इन सब का उद्देश्य एक ही था, मंजिल एक ही था, देश को आज़ाद कराना, अंग्रेजों से मुक्ति पाना। लेकिन आप सभी जानते हैं कि इनके सबकी विचारधारा और रास्ते अलग-अलग थे। वहीं अगर आप लोग महात्मा गांधी की बात करें तो वो अहिंसा की बात करते थे, और अगर भगत सिंह, सुखदेव, राजगुरु को बात करें या ऊधम सिंह की बात करें तो ये आप देखते हैं कि सशक्त विद्रोह की बात करते थे, गोली गोली बारूद की बात करते थे। लेकिन आप देखिए सबका अपना योगदान है, अपनी जगह पर योगदान है, तो किसी के भी योगदान को हम लोग भुला नहीं सकते हैं। और गदर प्रयोग विद्रोह के लिए प्रयुक्त एक उर्दू शब्द है, और वर्ष 1913 में पार्टी का गठन होता है गदर पार्टी का, और संयुक्त राज्य अमेरिका में प्रवासी भारतीयों द्वारा इसका गठन किया गया था, और जिसमें ज़्यादातर पंजाबी शामिल थे। हालांकि पार्टी में भारत के सभी हिस्सों से भारतीय शामिल थे इसमें। और गदर पार्टी की स्थापना का मकसद भारत में ब्रिटिश उपनिवेश के खिलाफ एक राष्ट्रव्यापी सशक्त संघर्ष छेड़ना था। पार्टी के अध्यक्ष बाबा सोहन सिंह भाकना को बनाया गया और डॉक्टर लाला हरदयाल के नेतृत्व में प्रशांत तट पर सैन फ्रांसिस्को में हिंदी संघ के रूप में इसे स्थापित किया गया। पार्टी के योगदान को भविष्य में भारतीय क्रांतिकारी आंदोलनों की नींव रखने के लिए जाना जाता है, और जिसने स्वतंत्रता संग्राम में एक और कदम के रूप में काम किया। और गदर पार्टी के अधिकांश सदस्य किसान वर्ग से संबंधित थे, और जिन्होंने पहली बार 20वीं सदी की शुरुआत में पंजाब से एशिया के शहरों जैसे हांगकांग, मनीला, सिंगापुर में प्रवास करना शुरू किया था, यानी कि वहां लोग गए थे। बाद में कनाडा और अमेरिका में लकड़ी उद्योग की विकसित होने के साथ कई लोग उत्तरी अमेरिका चले गए और जहां उन्होंने अपना प्रसार किया, लेकिन उन्हें संस्थागत नस्लवाद का भी सामना करना पड़ा, भेदभाव का।
गदर आंदोलन में उपनिवेशिक भारत के सामाजिक ढांचे में अमेरिकी संस्कृति के समतावादी मूल्य को स्थानांतरित करने का कार्य किया। समतावादी समानता की धारणा पर आधारित एक सिद्धांत है, अर्थात सभी लोग समान हैं और उनका सभी वस्तुओं पर समान अधिकार है। एक बात और याद रखिएगा, हमारे देश में आप देखिए कोई भी समूह हो, कोई भी धर्म हो, कोई भी जाति हो, फिर चाहे आप लोग कोई भी व्यवसाय कर रहे हैं, अंग्रेज सबका शोषण कर रहे थे। शोषण करने का तरीका अलग-अलग था, लेकिन शोषण हर किसी का हो रहा था। अब आप देखिए जनजातियों का, राजा महाराजाओं के समय जनजातियों के क्षेत्र में कोई हस्तक्षेप नहीं होता था, लेकिन अंग्रेजों ने आपने देखा है कि उनके क्षेत्र में भी हस्तक्षेप करना शुरू कर दिया। इसीलिए आप देख रहे हैं कि बहुत सारे जनजातीय आंदोलन हुए, जनजातीय विद्रोह हुए। और आप देखिए कि शुरुआत में छोटे-छोटे विद्रोह हुए, फिर आप देखते हैं कि 1942 तक आते आते पूरा भारत एक हो गया और अंग्रेजों को 1947 में भारत छोड़ना पड़ा। पहले आप देखिए एक धर्म का मान लिया जाता था, पढ़े लिखे या अनपढ़ लोगों का मान लिया जाता था। अब कोई किसानों की समस्या है तो केवल किसान ही लड़ेंगे उसके लिए, तो अंग्रेज आसानी से उसे दबा भी देते थे। लेकिन जब आप देखिए हर धर्म का व्यक्ति, हर वर्ग का, हर जाति का, हर आप देखिए कि महिला हो पुरुष हो, सभी ने भाग लिया, सभी ने लड़ाई ली, तब जाकर आप देखेंगे अंग्रेजों को देश छोड़ना पड़ा। तो यही होती है एकता। चलिए, तो एक शॉर्ट बायोग्राफी आप लोग कह सकते हैं उधम सिंह के बारे में। और मुझे लगता है कि इस तरह के महान जो भी हमारे सेना नायक रहे हैं, नायक रहे हैं, शहीद हुए हैं देश की आज़ादी के लिए, हमारे अधिकारों के लिए, तो उनके बारे में एक सामान्य जानकारी होनी चाहिए हमारे पास। और अगर आप लोग किसी एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं तब तो आप देखते हैं कि डायरेक्ट ही क्वेश्चंस आपकी परीक्षाओं में पूछ लिया जाता है।